मेरा नाम DRRKJaswal है और मैं FortisHospital मोहाली के हृदय रोग विभाग में डायरेक्टर व हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पद पे कार्यरत हूँ। मैं आज पेशेंट्स को ये बताना चाहता हूँ कि COVID19 पेंडेमिक के टाइम पे हृदय रोगियों को अपना खास ख्याल रखना चाहिए। उसका पहला कारण ये है कि इस COVID19 के दौरान ये देखा गया है कि इसके सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा हार्ट पेशेंट्स के सिम्टम्स से मिलते जुलते हैं, जैसे चेस्ट में भारीपन आना, सांस की दिक्कत होना या चेस्ट पेन होना, और इन सिम्टम्स को कोविड मिमिकर्स कहा जाता है। But at the same time अगर ये सिम्टम्स हाई इंटेंसिटी में होते हैं तो इमीडिएटली किसी अच्छे हॉस्पिटल में हृदय रोग की, की अपनी जांच कराएं। दूसरा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वायरस इन्फेक्शन के कारण हमारी हार्ट की आर्टरीज़ में जो सूजन आती है उससे स्टेबल प्लाक भी अनस्टेबल होते हैं और उनमें क्लॉट बन के मेजर और रिस्की Heart Attack होता है। इसलिए मरीज़ को ये चाहिए कि उस हॉस्पिटल को चुने जिसमें कि हाईली एक्सपीरियंस्ड ऑपरेटर हों, लेटेस्ट गैजेट्स हों उनके पास, वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी हो, ताकि टफ से टफ Heart Attack को भी वो हैंडल कर सकें और उनके इन्फेक्शन कंट्रोल के जो प्रोटोकॉल्स हैं वो बहुत स्ट्रिक्ट होने चाहिए। रेगुलर मेडिसिन्स आपको लेनी है, क्योंकि एक भी अगर दिन हम मेडिसिन मिस करते हैं तो वो भी Heart Attack को इनविटेशन दे सकती है। चौथा ध्यान उन्हें ये रखना है कि उनके मेडिसिन्स की जो अवेलेबिलिटी है वो हमेशा होनी चाहिए, एक्स्ट्रा अमाउंट में घर में होनी चाहिए। They should be in touch with online pharmacy या जो केमिस्ट उनको होम डिलीवरी दे सकें, और घर के किसी भी मेंबर को ये ओनस लेना पड़ेगा कि उनकी दवाइयों के टाइम पे टॉपअप करें और उन्हें रेगुलर ये मेडिसिन दें। व्यायाम रेगुलर करना है, ब्लड प्रेशर अपना रेगुलर चेक करना है, शुगर रेगुलर चेक करनी है और डाइट का ख्यास ख्याल रखना है। डाइट में हमें इस चीज़ का ख्याल रखना है कि हम फल ज़्यादा लें, सब्जियां ज़्यादा लें, नट्स ज़्यादा लें, high protein diet, white of egg, white meat वगैरह ज़्यादा लें और ख़ास ख्याल ये है कि मिष्ठान और स्वादिष्ट व्यंजनों से दूर रहें।